नमस्कार, आप देख रहे हैं the India top, मैं हूं आदेशपुरी। बिहार में भ्रष्ट अधिकारियों के खिलाफ एक अभियान चल रहा है और लगातार जो है बिहार की 3 एजेंसियां इन अधिकारियों को पकड़ रही है। लेकिन क्या ये भ्रष्टाचार को लेकर कार्रवाई जो हो रहा है बिहार में, ये पूरी तरह से पारदर्शी और समानता वाला है, ये सबसे बड़ा प्रश्न है। क्योंकि आपको बताएं कि अभी एक ऐसी खबर आ रही है जिसके मुताबिक जिस अधिकारी को अकूत संपत्ति जमा करने को लेकर मोतिहारी से हटाया गया था, उन्हें बेगूसराय का फिर से उत्पाद अधीक्षक बना दिया गया। आपको बता दें कि मोतिहारी में जो है अविनाश प्रकाश, जिन पर कार्रवाई की गई थी और इनके यहाँ से 150 जो प्रतिशत जो है वो अधिक संपत्ति का खुलासा हुआ था और कई आलीशान जो घर हैं उसके बारे में पता चला था। बावजूद इन्हें निलंबित करने के इनकी पोस्टिंग कर दी गई है। आपको बता दें कि SBU यानी कि विशेष निगरानी इकाई ने 8 दिसंबर 2021 को मोतिहारी के तत्कालिक जिला उत्पाद अधीक्षक अविनाश प्रकाश पर आय से अधिक संपत्ति मामले में छापेमारी की। उनके पटना, मोतिहारी समेत अन्य ठिकानों पर छापेमारी की गई थी। इस दौरान पटना के फुलवारी शरीफ के कुरकुरी में 17 कट्ठा में बना आलीशान फार्म हाउस में जब टीम आई तो यहां उसकी साज सज्जा को देखकर वो हैरत में पड़ गया। उनके यहां से जेसीबी मशीन, गाड़ी, बैंक खाता में जमा रुपया, कई स्थानों पर जमीन जायदाद और निवेश से में किए गए कागजात मिले। SBU ने उनके खिलाफ वास्तविक आय से 150% अधिक संपत्ति का मामला दर्ज किया, जिसका केस नंबर 521 है। अब अविनाश प्रकाश को बेगूसराय का उत्पाद अधीक्षक बनाकर नए स्थान पर तैनाती कर दी गई है, जबकि ऐसे मामले में विभाग के स्तर से विभिन्न अधिकारी को विभाग के स्तर पर जो संबंधित अधिकारी हैं उसे तुरंत निलंबित कर दिया जाता है। दूसरे विभाग के अधिकारियों के मामले में यही हुआ, परंतु अविनाश प्रकाश के मामला जो है इससे एकदम अलग है। और काफ़ी उस समय हैरत व्यक्त किया गया था कि बिहार में शराबबंदी चल रही है और शराब के खिलाफ सरकार जो है किसी तरह से कोई कोताही करने को तैयार नहीं है, और ऐसे में उत्पाद अधीक्षक के यहाँ इतना बड़ा संपत्ति मिलता है, आखिर वो कहाँ से जमा किए होंगे। शराब माफिया से साठगांठ का भी आरोप लगा था उस समय, या फिर जो है अनदेखी करने का आरोप लगा था कि जो सरकार जो कड़ाई कर रही है उसमें वो लापरवाही बरत रहे हैं। बावजूद इसके उत्पाद अधीक्षक को ही बिहार में बेगूसराय में पोस्टिंग कर दिया जाता है। अविनाश प्रकाश जो है बेगूसराय के नए उत्पाद अधीक्षक बने हैं। काफ़ी हैरत का मामला आता है। वही आपको हम बताएं कि अगर हम बात करें अवैध बालू खनन को लेकर, जिसके जद में न जाने कितने अफसर बिहार में आए, उसमें सभी एक IPS अफसर राकेश दुबे, 4 DSP, SDM और खनन विभाग से जुड़े हुए विभिन्न अधिकारियों के यहाँ छापेमारी की गई, थाना प्रभारी, CO सभी के यहाँ छापेमारी की गई। लेकिन आपको बताएं कि एक अभी IPS जो तत्कालिक जो उस समय औरंगाबाद के SP हुआ करते थे, उनके यहाँ अभी तक छापेमारी नहीं की गई है। तो ये कुछ कार्रवाइयाँ जो हैं ये भ्रष्टाचार के खिलाफ चल रहे अभियान पर उंगली उठाते हैं कि आखिर क्या समानता इसमें नहीं बरता जा रहा है, आखिर क्यों अनदेखी की जा रही है, वो भी ऐसे मामले में जिसको अभी बिहार सरकार सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी पर रखी हुई है, शराब से संबंधित, उत्पाद से संबंधित मामलों को। और उसी में मोतिहारी में जो कार्रवाई हुआ था, अविनाश प्रकाश वहाँ के जो उत्पाद अधीक्षक थे, उनको ही पोस्टिंग दे दिया गया जबकि उनको निलंबित नहीं किया गया है। और सभी विभागों में ऐसा किया गया है कि जिन पर भी DA का केस हुआ उनको पहले निलंबित किया गया और आपको बताएं कि उसके बाद जो है बाकी कार्रवाई चल रही है। लेकिन आखिर इनको इस मामले में ऐसा क्यों किया गया है, इसको लेकर प्रश्न उठने शुरू हो गए हैं कि क्या इनकी कोई साठगांठ है या फिर ऊपर से कोई मिली भगत है जिसमें इन्होंने अपने पक्ष में करवाया और इनकी पोस्टिंग हो गई। तो जो भी हो, लेकिन ये जो है सरासर गलत हो रहा है। अगर किसी पर आय से अधिक या फिर अपने दायित्वों का निर्वहन न करके व्यक्तिगत संपत्ति बनाने का आरोप लगा हो, उसको आखिर इस तरह कैसे इग्नोर किया जा सकता है, फिर से उन्हें कैसे जिले की कमान दी जा सकती है? क्या इसकी गारंटी है कि फिर अपने वो पद का दुरुपयोग नहीं करेंगे? तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया लाइक शेयर करें, हमारे चैनल the India top को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।